पाकिस्तान के क्लब क्रिकेट में एक खास कारनमा हुआ है। पाकिस्तान के शिकारपुर में आयोज़त PCB फजल महमूद इंटर क्लब क्रिकेट चेंपियंशिप में 26 साल के युवा बल्लेवाज। बिलाल इर्शाद ने 50 ओवाले मैच में अकेले 175 गिंद पर 320 रन ठोप डाले। अपनी धमाकेदार पारी में बिलाल इर्शाद ने 9 चपके और 42 चोके जमाए। बिलाल इर्शाद ने शहीद आलम बक्स क्रिकेट क्लब के लिए खेलते हुए ये खास का माल किया। बिलाल इर्शाद ने अपने टीममेट खिलाडी जाकर हुसेन के साथ दूसरे विकेट के लिए 364 रन की साजहदारी की और 50 ओवा में 556 रन का लक्षय अलरहमान सीसी क्लब क्रिकेट टीम के सामने रख दिया। शहीद आलम बक्स, क्रिकेट क्लब ने यह मैच 411 रन के अंतराल से जीत लिया। आपको बता दी कि इस टूर्नामेंट का उदेश्य क्लब के खिलाडियों को शामिल करना और पाकिस्तान में घरेलू क्रिकेट को पुनरजीवित करना है। इससे पहले ऐसा ही कमाल भारत के दिल्ली में हुआ था जब मोहित अहलावत ने 72 गेंद पर 13 शतक छोग दिया था।